कि नमस्कार कारिक्रम आरोग्य मंत्र में मैं मॉनिका राठी आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूं दोस्तों आपने ये तो सुनाई होगा कि निरोगी काया सबसे बड़ी माया और ये निरोगी काया ही होती है जिसके जरीए आप اپने जीवन की हर चोटी से लेकर बड़ी खुशी का आनद ले पाते हैं पर कई बार हमारे इस काया में, हमारे इस शरीर में बहुत से बिमारी आ जाती है और उन बहुत से बिमारीों की कई बार शुरुआत होती है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के खराब होने से आखिर ऐसा क्यों होता है आज इसी पर चर्चा करेंगे और इस पर आपको ज्यादा सही जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में आ चुके हैं आयरवेदिक आचारी है डॉक्टर प्रताब चुहान डॉक्टर साब आपका बहुत-बहुत स्टूडियो में नमस्कार नमस्कार जी आई डॉक्टर साब जैसे कि अगर हम ड्रक्व सिस्टरम की बात करें तो इसको तो लोग कहते है कि अरे मैने ज्यादा झालिया घर अ कं खательно यह घर और खम लेना यहीए अक रीजन होता है इसके खराब होने का या फिर कुछ और भी रीजन्स हो सकते हैं। अधिर से पहले भोजन की नली हैं इसोफाइगस जिसको बोलते हैं। फिर पेट है स्टमक फिर उसके बाद दियोडनम आता है फिर छोटी यहांत आती हैं। उसके बाद जो हमारे जो पंक्रियाज है, हमारा जो लिवर है वो भी इसी के साथ जुड़ा हुआ है, यूंकि उसमें भी कुछ ऐसे रस बनते हैं, पाचक रस जो पाचन में सहायक होते हैं, तो जितना भी जो जो पाचन से रिलेटेड हैं, उनको हम डाजेस्टिव सिस्टम क एंडर कंसिडर करते हैं, और ये पूरा सिस्टम इसलिए इंपोर्टेंट है, कि जो भी हम खाना खाते हैं, वो खाना केवल जीब के लिए नहीं खाते हैं, खाना हम इसलिए खाते हैं, कि हमारे शरीर में हमारे जो मसल्स हैं, मांस्पेशियां हैं, हमारी हड़ियां हैं, अच्छे मजबूत मनें अगर धातू मजबूत होंगे तो हमड़ा शरीर स्वश्त्र रहेगा। अगर धातू कोई भी कम जोर होगा ₥ खूष खूष जाएगा हडीयां कम जोर होगी तो श्टिड़ो ऌस पोरेस्स हो जाएगा। यह प्रकार की जो भीमारियां हमें हो जाती हैं, उसमें कहीं नहीं हमारा जो digestive system है वो बहुत महत्व रखता है, भोजन तो हम खारते हैं, लेकिन भोजन का न्दर होता है वो digestive system को समझने से ही आपको समझ आएगा, राज इसी के बारे में थोड़ा विस्तार से बात करेंगे कि क्या कारण है कि हमारा digestive system खराब हो जाता है और कैसे उनका हम उपचार कर सके तो थोड़ा आप ध्यान से सुनते रहे हैं आज इस विशे पर हम विश्थार से चर्चा करने वाद है जी डॉक्टर साब हम इस पर जरूर चर्चा करेंगे फिलाल अपने दर्शकों को बता दो एक एसा नमबर जिस पर आप अपनी call register करा सकते हैं और जीवा की पूरी टीम से आप बात कर सकते हैं जीवा के सभी डॉक्तर्स आपकी पीडा को सुनने के लिए आपकी समस्या को सुनने के लिए हमेशा तत पर रहते हैं जल्दी से नमबर नोट कीजिए नमबर है 01294040404 एक नंबर है जिस पर आप अपनी कॉल रिजिस्टर कराईए और जीवा के डॉक्टर्स खुद आपको कॉल करेंगे ना केवल आपकी समस्या सुनेंगे बल्कि उसका सही ट्रीट्मेंट उसका सही समाधान भी आपको बताएंगे डॉक्टर साब अभी हमारे साथ एक और दर्शक जोड़े हुए हैं उससे बात करते हैं आपका बहुत-बहुत स्वागत है कारिकरम में नमस्कार हलो जी है अपना सवाल पूछिए इस मेरी ऐस 25 वे मॉनिंग में हैडेक होता है अच्छा मॉनिंग में हैडेक होता है देखिये हैडेक जो है वह बड़ी कॉमन सी समश्या है और हैडेक के बहुत सारे कारण होते हैं आइरवेद की दृष्टी से गरम देखें तो कबस की वज़े से भी हैडेक होता है रात को नींद प्रॉपर ना है उसकी वज़े से हैडेक हो सकता है जुखाम से हो सकता है बुखार से हो सकता है किसी किसी को तो ऐसा भी होता है तक मैं समझता हूँ कि इसमें दो कारण हो सकते हैं, एक तो यह कि रात को अगर आपको प्रॉपर नीद ना आए, नीद जब गहरी नहीं आती है, तो हमारा जो ब्रेन है या जो उसको माइंड कहते हैं, उसको पूरा रेस्ट नहीं मिलता है, तो सुबह उटकर के थोड़ा सिर वाला जो सिर दर्द है, इसको ठीक करने के लिए चाय का प्रियोग मत करीए, बहुत सारे लोग जो है, जब सिर दर्द होता है तो कहते हैं, थोड़ी सी चाय पिला दो, सिर दर्द ठीक हो जाएगा, चाय में कोई ऐसा तत्व नहीं है, जो सिर दर्द को ठीक करता है, केवल उसमें और वो एक तरह से addiction कर देता है तो अगर आपको सिरदर्द अपना ठीक करना है तो मैं आपको एक हिदायत देना चाहूँगा कि रात को सोते समय एक कप गरम दूद उसमें थोड़ा सा गाय का घी अगर मिले तो थोड़ा सा आदा चम्मस गाय का घी डालके आप रात को पी है उससे दोनों आपको benefit होंगे नींद भी अच्छी आएगी आपका पेट भी साफ हो जाएगा और आपको सिरदर्द नहीं होगा और रात को सोते समय दोनों नासिकाओं में तीन तीन चार चार बूंद बादाम का तेल भी आपको डालना चाहिए उससे भी आपको relief मिले है और आयुर्वेड में तो ऐसे बहुत से उपचार होंगे जो की आसानी से चुटकियों में बहुत ज़्यादा कोई महेंगे भी नहीं है इसके लिए यहां वहां जाने की विज़रत नहीं है घर वैठे यह उपचार इसलिए प्रोग्राम हमने शुरू किया है ताकि परशक हैं हमारे साथ उनसे बात करते हैं बहुत-बहुत स्वागत है कारिक्रम में नमस्कार जी आप अपना सवाल पूछिए मेरी हुमर 25 साल है जी मेरी प्रॉब्लम यह हो रही है कि मैं तुछने की मैं से अपनी गर्दन में दर्द से परेशान हो गर्दन दर्द जो है उ तो मुख्या कारण उसमें जो हमने देखा कि पॉश्चर से रेलेटिड है खास तोर पर जो लोग डेस्क का काम करते हैं आज कल कंप्यूटर पर भी काम करते हैं तो जो गर्दन उनकी है वह ऐसे जुका के बैठते हैं आगे की तरफ तो पॉश्चर की वज़े से उनको प्र आप आम तोर पर आपने सुना होगा कि लोग कह देते हैं आपको वात रोग हो गया है, बाय का रोग हो गया है, तो कोई भी कारण हो, उस कारण को समझना बहुत जरूरी है, थोड़ा सा अजवाइन ले लिजिए, ताजया अधरक ले लिजिए, एक चमच, एक चमच सालश करिए, सुबह साम आराम से थोड़ा सा शिकाई कर लिजिए, इस से आपको काफी रिलीफ मिलेगा, जैसे जैसे आपके गरदन की मास पेशियां थोड़ी धीली होंगी, थोड़ी फ्लेक्सिबल होंगी, तो आप थोड़ी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज भी करिए, ले और ऐसे जो पुराने रोग हो गए हैं, जिनमें आपको काफी तिपलीफ होती है, उनसे भी आप चुटकारा पा सकते हैं, बंच करम चेकित्सा के बादेश कोई भी रोग अब ऐसा नहीं है, जिसको दूर ना किया जा सके हैं, उसको अपने जीवन में बसा कर रखने की करता चुकी है, फिल्हाल यहां पर हम रुपते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए आपका ही मच जाएगा, जल्द हासर होते हैं,